Okay, hype hype and only hype. आप सबको पता है मार्केट में हमेशा हाइप चालू रहती है कौन से भी स्मार्टफोन को लेकर। तो अभी इस मई के महीने में दोस्तों आपको samsung के और oneplus का जो फ़ोन है उसकी हाइप आपको ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो कौन से है वो फ़ोन और क्या एक्सपेक्टेड स्पेसिफिकेशन है जो कि आपको मिल जाएंगे, यानी अगर आप फ़ोन लेने की सोच रहे हो या फिर फ़ोन में आप इंटरेस्ट रखते हो तो शायद आपको लॉन्चिंग से पहले कुछ बेहतरीन बातें जानने को मिलेगी। तो इस वीडियो को एक लाइक करके हमारा मोटिवेशन बनाए रखना। और सबसे पहला फ़ोन आता है Samsung Galaxy A22 5G। जी हाँ दोस्तों, ए सीरीज़ का नया फ़ोन आने वाला है और इसमें बेहतरीन हाईलाइट आपको देखने को मिल रही है, वो है MediaTek Dimensity 700 processor आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। सिक्स जी बी की रैम का वेरिएंट रहेगा, क्वाड कैमरा सेटअप रहेगा, 48 मेगापिक्सल का उसका मेन कैमरा रहेगा, फ्रंट कैमरा 13 मेगापिक्सल होगा। इसमें आपको चार कलर देखने को मिल सकते हैं। चार्जिंग के बारे में आपको इसमें 15 या फिर 25 वॉट की चार्जिंग मिलेगी। एक मिड रेंज फ़ोन होगा और एंड्रॉयड 11 के साथ ये आपको देखने को मिलने वाला है। 5G होने वाला है तो 5G band भी कुछ अभी लीक नहीं हुए हैं, लेकिन ओवरऑल एक बजट 5G phone आपको देखने को मिलने वाला है। तो अब ये वक्त ही बताएगा कि इसकी प्राइसिंग क्या देखने को मिलती है। अगली हाइप दोस्तों आपको देखने को मिलती है वो है oneplus के तरफ से, वो है OnePlus Nord 2। जी हाँ दोस्तों, अब ये मई के एंडिंग में या फिर जून के फर्स्ट हाफ में देखने को मिल सकता है OnePlus Nord 2। अभी OnePlus Nord से कंपेयर करें तो सारे स्पेसिफिकेशंस ऑलमोस्ट सेम रहने वाले हैं। 5G band हो सके तो इम्प्रूव हो सकते हैं, लेकिन इसके चांसेस नहीं है। बैटरी भी सेम देखने को मिलेगी, लेकिन बहुत बड़ा डिफरेंस है। हमेशा आपको स्नैपड्रैगन देखने को मिलता है, लेकिन इस बार आपको डायमेंसिटी प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है, जो कि होगा डायमेंसिटी 1200 प्रोसेसर। एक मीडियाटेक का बेहतरीन नया प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा और इसकी प्राइसिंग अगेन 29,000 वही आपको देखने को मिलेगी। और हो सकता है OnePlus Nord जिसकी प्राइसिंग अभी फ़िलहाल 30,000 है वो कुछ आपको कम देखने को मिल सकता है। OnePlus Nord में आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा था, वही आपको इसमें 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा। तो प्रोसेसर और कैमरे में बहुत बड़ा चेंज आपको देखने को मिल सकता है। तो ये तो वक्त ही बताएगा कब लॉन्च होगा, लेकिन प्राइसिंग तो मैंने आपको बता दी है, उसी प्राइसिंग में ये लॉन्च हो सकता है दोस्तों। अगला फ़ोन है दोस्तों Samsung Galaxy M32। अभी अभी M42 launch हुआ है, कुछ ही हफ्तों के बाद M32 का भी आने की संभावना है दोस्तों, लेकिन इसमें कुछ ज़्यादा लीक्स नहीं है, लेकिन फिर भी हाइप ज़्यादा हो गई है। Six G B RAM, six thousand M H की बैटरी आपको इसमें देखने को मिलेगी और एंड्रॉयड 11 के साथ ये आने वाला है। फाइव जी फ़ोन होगा और अगेन ये एक मिड रेंज या फिर बजट फ़ोन आप कह सकते हो दोस्तों। और आखिर के बाद दोस्तों Samsung Galaxy F52 5G, इसकी हाइप अच्छी खासी चल रही है दोस्तों इंडिया में। F62 launch हुआ था दोस्तों कुछ दिनों पहले इंडिया में, जो कि अभी का सबसे बेस्ट फ़ोन है विद इन 20,000 के बजट में।
और F52 के बारे में बात करें तो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा आपको देखने को मिलने वाला है। AMOLED display होगा FHD plus resolution के साथ 128 GB वाला वेरिएंट भी आपको देखने को मिलेगा और इसमें आपको माइक्रो SD card का भी सपोर्ट देखने को मिलने वाला है, ताकि बहुत लोगों को स्टोरेज का मामला होता है तो इसमें वो रहेगा नहीं। 5000 mAh की बैटरी और 25 वाट की चार्जिंग का भी सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिलने वाला है। और इन चारों फ़ोन की बहुत सारी हाइप आपको मार्केट में देखने को मिल रही है, लेकिन आने वाला है थर्टीन मई को Redmi Note 10S, जो कि लॉन्च डेट कंफर्म हो गई है। क्या आप इसमें इंटरेस्टेड हो ये हमें कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि हम इसके रिलेटेड कुछ खास वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। अगर आप फ़ोन में या फिर अलग-अलग इन्फॉर्मेशन में इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारे चैनल के कुछ वीडियोज़ आपके सामने प्रेजेंट है, तो आप उसे भी देख सकते हो, एंजॉय कर सकते हो और हो सके तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो दोस्तों।